अभी रिलीज से पहले ही ट्विटर पर हैशटैग ट्रेंड कर रहा था बॉयकॉट Pushpa, लेकिन ऐसा क्यों ये जानने की इच्छा हुई तो मैंने खंगालना शुरू किया तो पता चला कन्नड़ा में ये फिल्म जहां जहां लगी है वहां 70 टू 80% तेलुगु डब्ड लगी है, जबकि ये फिल्म कन्नड़ा वर्जन में भी डब की गई है। और इसी बात से कन्नड़ा भाषी ऑडियंस बौखलाए हुए थे कि जब इसे कन्नड़ा में डब किया गया है तो कर्नाटका के थिएटर्स में मैक्सिमम जगह कन्नड़ा डब्ड वर्जन क्यों नहीं रिलीज किया जा रहा है। ये बताना इसलिए जरूरी था कि हमारे यहाँ नॉर्थ में भी जहां मैं हूं वहां दो या तीन थिएटर में ये फिल्म Hindi में लगी है और वो भी शाम के शोज में। तो I guess कि Pushpa की प्रमोशनल टीम को इस बात का अंदाजा नहीं है कि Allu Arjun के फैंस पूरे देश में हैं। खैर, बड़ी मुश्किल से फिल्म देखने को मिली, तो आइए चर्चा कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में। कई बार सेम घिसी-पिटी कहानी को दोबारा बनाने के बाद भी लोकेशन, कलाकार, सिचुएशन, स्क्रीन प्ले और बाकी डिपार्टमेंट की क्रिएटिविटी के चलते वही कहानी दोबारा इतनी शानदार बन पड़ती है कि एहसास ही नहीं होता कि ये कहानी हम पहले भी कई बार देख चुके हैं। एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल ले लेते हैं 2018 में रिलीज्ड फिल्म केजीएफ, जिसकी दहाड़ आज भी सुनाई देती है। अगर उस फिल्म के प्लॉट को देखें तो सेवेंटीज की कई Bollywood फिल्मों से मेल खाती नजर आएगी। बचपन गरीबी में गुजरना और मुंबई का डॉन बनने का सपना देखना भारतीय सिनेमा में कोई नई बात नहीं है। दूसरा कंसेप्ट गुंडा लड़का और अमीर लड़की। अमीर लड़की के हाई क्लास नखरे, जो हीरो से शुरू में बहुत नफरत करती है और उसके बाद हीरो की कोई अच्छाई उसे भा जाती है और उसे भी उससे प्यार हो जाता है। तो केजीएफ में भी यही था, हीरो गुंडा, नकचढ़ी हीरोइन, लेकिन सड़क पर गिरे ब्रेड के टुकड़े वाले सीन को देखकर लड़की का लड़के के प्रति नजरिया बदल जाता है। मतलब बहुत ही सिमिलर स्टोरी थी। आप भी सोच रहे होंगे ये Pushpa का रिव्यू है या केजीएफ का, बट ये एग्जाम्पल जरूरी था देना कि आप फिल्म को प्रेजेंट कैसे करते हो, वो बहुत जरूरी रहता है। प्रेजेंटेशन अच्छा है तो कमजोर कहानी पर बनी फिल्म भी सफल हो सकती है। अब Pushpa फिल्म की कहानी पर एक नजर डालते हैं जो अगेन Hindi सिनेमा की एटीज की कहानियों सी है। चित्तूर डिस्ट्रिक्ट के Seshachalam Hills में अपना हीरो पुष्पाराज एक दिहाड़ी मजदूर के तौर पर काम शुरू करता है। अपने बॉस का वफादार रहता है। अपनी वफादारी कई बार साबित करने के बाद वो उसका खास बन जाता है, लेकिन एक ऐसी डील जहां उसकी वफादारी के आड़े खुद उसके मालिक और उसके चमचे आ जाते हैं। बीच में लड़की की एंट्री, उससे शादी और एक करप्ट ऑफिसर के आने के बाद तक वो अपना हीरो ऑलरेडी इतना स्ट्रांग बन जाता है कि बाकी सारे गुंडों पर वो भारी पड़ता है। अब क्योंकि ये फिल्म का पार्ट वन है तो सेकंड पार्ट के लिए कहानी को अधूरा सा बीच में छोड़ दिया जाता है। अब ये फिल्म कई फिल्मों से जोड़ तोड़ कर बनाई गई मालूम होती है। दिहाड़ी मजदूर से लाइफ की शुरुआत करने वाला उस फील्ड में मालिक बन जाता है।
ये नया नहीं है, बट हाँ, फिल्म को जिस तरीके से किसी शहर में गैंगस्टर्स के बीच ना रखकर इसे जंगल में केंद्रित किया गया है वो अलग है। Pushpa के कैरेक्टर को जिस तरीके से राइज करते दिखाया है वो डिफरेंट है, बट कहानी कमजोर है। स्क्रीन प्ले ठीक है, इंटरवल से पहले तक एंगेजिंग लगता है, लेकिन बेवजह का रोमांस फिल्म को धीमा करता है। एक्टिंग की बात करें तो Allu Arjun का इस फिल्म में गेटअप एकदम अलग है, लेकिन एक्टिंग बहुत सिमिलर लगी है। मैं इसमें उनका दोष नहीं मानता, वो एक बेहतरीन एक्टर हैं और उनमें क्षमता है हर तरह के रोल करने की। अब जब इस फिल्म का किरदार एक वर्कर का है, जंगल में काम करने वाले मजदूर, और फिर उस मजदूर की तरक्की, मतलब उस माहौल के हिसाब से उनके किरदार को थोड़ा और बेहतर करके पेश किया जा सकता था, जिसके लिए पॉसिबिलिटीज भी थी, बट स्टिल ऐसा नहीं कि वो पूरी तरह से निराश करते हैं। जहां तक हो सका है वो अपने किरदार को बेहतर तरीके से निभाने का प्रयास करते दिखे हैं। Rashmika Mandanna अगेन लग रहा था जैसे उनके स्टारडम को भुनाने के लिए उन्हें फिल्म में लिया गया है। उनके किरदार का कहानी से कोई कनेक्शन फिलहाल पार्ट वन में तो दिखाई नहीं दिया, सिवाय फिल्म की लेंथ बढ़ाने के। हाँ, नेक्स्ट पार्ट में इस किरदार के कारण कहानी में फेरबदल हो तो कह नहीं सकते। बाकी उन्हें जैसा रोल मिला उन्होंने वैसा ही उसे निभाया है, नथिंग स्पेशल। Fahadh Faasil इस फिल्म की एक मजबूत कड़ी है। उनका स्क्रीन प्रेजेंस थोड़ा जोश भरने का काम करता है और उन्हें स्क्रीन पर देखना दर्शकों को भाएगा भी। बाकी के एक्टर्स में सुनील इंप्रेस करते नजर आते हैं। फिल्म में एक्शन सीन्स काफी सारा देखने को मिलता है और एक्शन अच्छे हैं। जंगल के सीन्स में अच्छी सिनेमेटोग्राफी देखने को मिली है। लाइटिंग पर भी खासा ध्यान दिया गया है। फिल्म का म्यूजिक दिया है देवी प्रसाद ने, ना ना ये वाले नहीं, ये वाले देवी श्री प्रसाद। हालांकि गानों के बारे में तो ज्यादा नहीं बता पाऊंगा, बट बीजीएम एवरेज है। फिल्म की एडिटिंग में भी कुछ सुधार करके इसकी अवधि को थोड़ा कम किया जा सकता था। फिल्म ऑलमोस्ट तीन घंटे की है। मेरी तरफ से फिल्म को two and half star. Have a nice day.